नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे और मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. सो आप लोगों की रिक्वेस्ट से मैं एक स्विंग ट्रेडिंग का रिपोर्ट कार्ड लेकर आया हूं, जो कि फर्स्ट वीक ऑफ मे पे हम लोगों ने जितने भी आप लोगों को स्विंग ट्रेड्स प्रोवाइड करवाए थे, कम से कम छः सात स्विंग ट्रेड्स थे, उसका मैं एक रिपोर्ट कार्ड आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और अगर आप उन स्टॉक्स को बाय करते तो आप कितने प्रॉफिट पे रहते। सो ये वाला वीक, ये जो सेकंड वीक है मई का, ये भी एंड होने वाला है, तो इसकी भी रिपोर्ट कार्ड मैं डेफिनेटली पोस्ट कर दूंगा। इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, सीधा अपने एक्सेल शीट पे आते हैं और देखते हैं किस तरीके से हमारी रिपोर्ट कार्ड हमें प्रेजेंट कर रही है। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग अपनी एक्सेल शीट के अंदर आ चुके हैं एंड सबसे ऊपर अगर आप टॉप पे देखेंगे तो मैंने लिख रखा है swing trade report card first week of May को। सो फर्स्ट वीक ऑफ मे यानी कि Monday to Friday trading days होते हैं, तो थर्ड ऑफ मे मंडे को हमारा ट्रेडिंग डे स्टार्ट हुआ था and seventh of May Friday को हमारा ट्रेडिंग डे एंड हुआ था। तो इस पे जो भी मैंने स्विंग ट्रेड स्टॉक्स बताया वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आप इन लाइंस पे फोकस करेगा जो भी आप लोगों को हेडिंग्स दिख रही हैं, डेट, डे, स्टॉक्स जो सजेस्ट करे गए हैं, सजेस्टेड प्राइस जिस प्राइस पे आपको सजेस्ट करा गया है, टारगेट किस बेसिस पे डिसाइड करा है वो मैं बताता हूं, हाई क्या था मतलब जो टारगेट था उसके ऊपर और कितना गया है वो स्टॉक, एंड क्वांटिटीज कैसे डिसाइड करी है वो भी मैं बता देता हूं। उसके अकॉर्डिंगली हम लोगों ने अपना पीएनएल बनाया है। सो, अगर आप लोग ये पूरी चीज देख पा रहे होंगे तो गाइस मैंने आप लोगों को बहुत स्टॉक्स के, कोई स्टॉक आपको मैंने बताया पाँच परसेंट ऊपर चले जाएगा, कोई बताया दस परसेंट जा सकता है, कोई बीस परसेंट, कोई दस पचास परसेंट तक के भी स्टॉक्स मैंने बताए हैं, कोई चालीस परसेंट तक भी ऊपर रिटर्न देने वाले स्टॉक्स भी बताए हैं। इस पर्टिकुलर स्विंग ट्रेड्स के पोर्टफोलियो में कुछ ऐसे स्टॉक्स भी हैं जो चालीस परसेंट से ऊपर भी गए हैं और वो हमारे टारगेट थे, बट हम लोगों ने एक एवरेज एक्सपेक्टेड रिटर्न लिया है आठ परसेंट। एक हफ्ते के अंदर अगर एक स्टॉक हमें आठ परसेंट का रिटर्न दे रहा है, that is well and good, बहुत बढ़िया। अगर एक हफ्ते के अंदर एक स्टॉक हमें आठ परसेंट का रिटर्न दे रहा है, सो मैंने ऑन द एवरेज आठ परसेंट का रिटर्न लिया है, तो यानी कि जो भी मेरा सजेस्टेड प्राइस बताया है उसका आठ परसेंट ऊपर मेरा टारगेट्स है एंड उसके ऊपर हाई कितना लगाया है उस स्टॉक ने। अब क्वांटिटीज कैसे डिसाइड करी है ये वाली, ये आप देख रहे हैं बिलो हंड्रेड, कोई भी अगर स्टॉक हंड्रेड से नीचे है तो हम लोगों ने थाउजेंड क्वांटिटीज बाय करी है। अगर हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड के बीच में कोई स्टॉक रेंज कर रहा है तो हम लोगों ने टू फिफ्टी क्वांटिटीज उसकी बाय करी हुई है। एंड अगर फाइव हंड्रेड के ऊपर कोई स्टॉक है तो उसकी हम लोगों ने सिर्फ वन फिफ्टी क्वांटिटीज बाय करी हुई है। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये पूरा एक लेजर बनाया है आप लोगों के सामने। ओके, यहां पर देखते हैं, सबसे पहले मंडे की बात करते हैं। तो मंडे को हम लोगों ने जिंदाल सी और जिंदाल सौ और द्वारिकेश शुगर दो स्टॉक सजेस्ट करे थे।
जिंदाल सौ आप लोगों को सजेस्ट करा था एट्टी फाइव रुपीज़ पे, अकॉर्डिंग टू सेवन एट परसेंट रिटर्न। अगर मैं आठ परसेंट रिटर्न की बात करता हूं तो मेरा जो टारगेट अचीव था वो था नाइन्टी वन पॉइंट एटी रुपीज़, जो कि आठ परसेंट का टारगेट अचीव कर गया। अब ये कैसे पता लगाएं? हाई को देख के। हाई था नाइन्टी एट रुपीज़ और हमारा टारगेट था नाइन्टी वन पॉइंट एटी रुपीज़, जो कि अचीव हो गया था। अब हम लोगों ने थाउजेंड क्वांटिटीज अगर बाय करा होगा, बिकॉज सौ रुपये से नीचे है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोगों को साढ़े छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ। इसके बाद हम लोगों ने द्वारिकेश बाय करा था फोर्टी टू रुपीज़ पे, इसका हमारा जो टारगेट था वो चालीस परसेंट ऊपर था, बट तब भी मैं आठ परसेंट ले रहा हूँ। अभी भी ये चालीस परसेंट ऊपर अपना टारगेट अचीव कर चुका है। फिफ्टी नाइन रुपीज़ इसका फोर्टी टू परसेंट है, बट अभी भी हम लोग इसे अचीव करके आठ परसेंट ही ले रहे हैं। सो अगर मैं फोर्टी टू रुपीज़ का आठ परसेंट लेता हूँ तो forty five rupees point thirty six है एंड इसका हाई फिफ्टी नाइन है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसका भी हमारा टारगेट अचीव हो गया। इसके अलावा हम बात करते हैं ट्यूसडे को, तो ट्यूसडे है फोर्थ ऑफ मई को। इस पे मैंने तीन स्टॉक सजेस्ट करे थे। एक तो एस सी आई जो कि वन जीरो एट पे सजेस्ट करा था, इसका हाई वन ट्वेंटी फाइव है, हमारा टारगेट था वन वन सिक्स का जो कि अचीव हो गया था। ये सौ रुपये का स्टॉक है, सौ रुपये से ऊपर है और पाँच सौ रुपये से नीचे है, तो हमारी क्वांटिटीज यहाँ पर ढाई सौ क्वांटिटीज है। ओके, सो इसका प्रॉफिट यहाँ पर आपको विजिबल हो जाएगा। इसके अलावा हम लोगों ने ग्रैनुअल्स इंडिया बाय करा था थ्री फोर्टी रुपीज़ पे, थ्री सेवेंटी का हाई था, अकॉर्डिंग टू एट परसेंट रिटर्न हमारा थ्री सिक्सटी सेवन का टारगेट था जो कि अचीव हो चुका है। केडिला की बात करें, केडिला हम लोगों ने आपको फाइव एटी सिक्स पे सजेस्ट करा था, सिक्स सिक्सटी का हाई आज के दिन इसने लगाया है, बट हम लोग एट परसेंट के हिसाब से सिक्स थर्टी टू पे एग्जिट कर चुके हैं। ये स्टॉक पाँच सौ रुपये से ऊपर है तो हमारी क्वांटिटीज वन फिफ्टी है। सो आई होप आप लोग ये स्ट्रक्चर समझ गए होंगे। इसके अलावा फिफ्थ ऑफ मई को छुट्टी थी वेडनेसडे को। थर्सडे की बात करें तो थर्सडे को मैंने आप लोगों को वॉकहार्ट फार्मा सजेस्ट करा था फाइव थर्टी फाइव पे, इसका आज का हाई सिक्स सिक्सटी रुपीस है, बट हम लोग अगर मान के चले एक्सपेक्टेड एट परसेंट रिटर्न तो हम लोग फाइव सेवेंटी सेवन पे एग्जिट कर चुके हैं साढ़े छः हज़ार रुपये लेकर। सेवेंथ में फ्राइडे को एन एफ एल सजेस्ट करा गया था, नेशनल फर्टिलाइजर सिक्सटी टू रुपीज़ पे, अकॉर्डिंग टू एट परसेंट हमारा टारगेट होना चाहिए था सिक्सटी सेवन रुपीज़ का, सेवेंटी थ्री रुपीज़ का आज हाई लगा के आया है। थाउजेंड क्वांटिटीज अकॉर्डिंग साढ़े मतलब पाँच हज़ार रुपये हम लोगों ने अर्न करे हैं। सो आप देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू एट परसेंट अगर मैं आपको चालीस चालीस परसेंट के रिटर्न्स अगर यहां बताने लगूं तो प्रॉफिट बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, हम लोगों ने तो कुछ स्टॉक्स एग्जिट भी नहीं करे अभी तक। इसके अकॉर्डिंग हम लोग सिर्फ मान के चल रहे हैं एट परसेंट रिटर्न एक एवरेज पर्सन को चाहिए होता है। सो एवरेज पर्सन के अकॉर्डिंगली अगर आप लोगों ने इन सब स्टॉक्स पे ट्रेड करा होता तो आप लोग वीकली SWING TRADES के अकॉर्डिंग नेट प्रॉफिट लेकर निकलते thirty seven thousand five hundred and thirty two rupees का। Yes guys, thirty seven thousand plus hundred rupees तक के टारगेट्स आप लेकर निकलते सिर्फ अगर आप मेरे SWING TRADES को फॉलो करते और इस स्ट्रैटेजी के साथ अगर आप लोग चलते।
So guys thank you so much ये वीडियो देखने के लिए। मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि इस सेकंड वीक की है। आई होप आप लोगों ने यहाँ पर कुछ सीखा होगा एंड अगर आप लोगों ने इस तरीके के प्रॉफिट्स अर्न करे हैं so please let me do know on this particular comment section. एक इंपॉर्टेंट चीज़ और गाइस, इस कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएगा कि मैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर कौन सी वीडियोस बनाऊँ, स्टॉक मार्केट पे कौन से टॉपिक्स के ऊपर और वीडियोस बनाना स्टार्ट करूँ अपने यूट्यूब चैनल के अंदर जो आप लोग देखना पसंद करेंगे। Thank you so much guys for viewing this particular sheet. और ये वाली शीट आप लोग इस तरीके से भी अर्न कर सकते हैं डेफिनेटली अगर आप हमारे SWING TRADES को फॉलो करते रहें, ठीक है। इस वीक तो हम लोगों को कोई भी लॉस नहीं हुआ था, बट देखते हैं ये जो सेकंड वीक है इस पे हमारे चांसेस क्या रहे होंगे। तो मैं सैटरडे या संडे तक आप लोगों के सामने इस वीक की भी रिपोर्ट शीट डेफिनेटली शेयर कर दूंगा। तब तक के लिए guys thank you so much, bye bye. And इस वीडियो के अंदर मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन पे ज़रूर बताएगा कि मैं अगली वीडियोस कौन सी लेकर आऊँ, नए टॉपिक्स के ऊपर आप मुझे बताएगा, मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा बनाने की। Bye bye.